बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome back to Anushy Kitchen. आज आप लोगों के साथ डिफरेंट स्टाइल फ्राइज़ की रेसिपी शेयर करूँगी। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने आलूओं को बॉयल करके उसको इस तरीके से मैश कर लेना है। अच्छे तरीके से आपने उसको मैश कर लेना है। अब इसके अंदर आपने रेड चिली डालनी है। वन टीस्पून रेड चिली डाल दें, वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून आपने चाट मसाला ऐड करना है और हाफ़ टी स्पून आपने ब्लैक पेपर, काली मिर्च डालनी है। अब दो चम्मच आपने कॉर्नफ्लोर के डालने हैं बड़े और दो चम्मच आपने मैदे के डालने हैं। अगर कॉर्नफ्लोर ना मौजूद हो घर में तो आप मैदा ही इस्तेमाल कर लें। चार चम्मच आप मैदे के ही डाल लें सिर्फ। चलें इस तरह आपने अब अच्छी तरह हाथ की मदद से इनको मिक्स कर लेना है। आटे की तरह आपने इसको अच्छे तरीके से गूंद लेना है। देखिए बहुत अच्छे से ये हो गया है। अब आपने इसको थोड़ा सा पेस्ट लेके इस तरह इसको बेल लेना है। रफ सा आपने इसको बस बेल लेना है साइडों से, क्योंकि हम इसको निकाल देंगे इसके एक्स्ट्रा पार्ट। इस तरह आप इसको बेल दें, पतला पतला सा बेल दें। अब आपने इसकी इस तरह कटिंग कर लेनी है। बस इस तरह कटिंग करके आप इसको इस तरह नीट कर लें। जब ऑयल अच्छे तरीके से गर्म हो जाए तो आप एहतियात से उसको उठाएं और इस, इस तरह फ्राई करते जाएं। इस तरह बारी बारी आपने सारी डाल के इसको फ्राई कर लेनी है। इनकी साइड चेंज कर दें हर तरफ से ताकि अच्छे से फ्राई हो जाए। बहुत मज़ेदार बनते हैं ये फ्राइज़, ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसको। जब इनके ऊपर अच्छा सा गोल्डन सा कलर आ जाएगा बस ये हमारे रेडी हो जाएंगे। देखिए तकरीबन फ्राई हो चुके हैं। तो इस तरह इसको उलट पलट करके अच्छे तरीके से हर तरह से आप इसको पका लें। आंच आपने थोड़ी मीडियम ही रखनी है, हाई रखेंगे तो फिर वो ये जल्दी से जल जाएंगे। मीडियम पे आपने इस तरह आहिस्ता आहिस्ता इनको फ्राई करते जाना है। देखिए हमारे रेडी है, इनका बहुत प्यारा सा गोल्डन सा कलर आ गया इनके ऊपर। वह इनको निकाल लें और बाकी ये भी सारे आपने इसी तरह फ्राई कर लेने हैं। बहुत ही मज़ेदार और क्रंची से फ्राइज़ तैयार हैं हमारे। इनको डिश आउट करेंगे। एक दफ़ा ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप। साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इस तरह इसी तरह की आने वाली मोर वीडियोस आप तक आसानी से पहुंचती रहें। लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा कि आप लोगों को कैसी लगी है रेसिपी। केचप या मायोनीज़ के साथ आप इसको सर्व करें, खाएं, इसको एंजॉय करें। बहुत मज़ेदार से फ्राइज़ हमारे बन के रेडी हुए हैं ये। Thanks for watching Anushy Kitchen.